हेलो दोस्तों, RK MixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए ipl के बावनवें मैच में जो कि Royal Challengers Bengaluru versus Sunrisers Hyderabad के बीच में खेला गया। दोस्तों, इस मैच में सनराइजर्स हैदराबाद ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को बैटिंग का न्योता दिया। दोस्तों, उनका ये फैसला सही भी रहा क्योंकि आरसीबी की टीम पहले खेलती हुई एक लो स्कोर ही बना पाई जो कि 120 रन था और एसआरएच की टीम ने यह स्कोर बड़ी ही आसानी से 15वें ओवर में 5 विकेट खोकर चेज कर लिया और ये मैच 5 विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, अब मैं आपको पूरे मैच का वर्णन बताता हूँ। दोस्तों, आरसीबी की टीम जब पहले खेलते हुए पिच पर उतरी तो आरसीबी की जो शुरुआत थी वो विकेटों के गिरने के साथ ही शुरू हुई और ज़्यादा स्कोर तक नहीं पहुंच पाई। आरसीबी का पहला विकेट आरसीबी के कुल स्कोर 13 रन पर गिरा जो कि देवदत्त पडिक्कल के रूप में था। देवदत्त पडिक्कल ने आउट होने से पहले 8 गेंदें खेली और 5 रन बनाए एक चौके की मदद से। दोस्तों, उनका विकेट संदीप शर्मा ने बोल्ड करते हुए लिया। दोस्तों, उसके बाद आरसीबी का दूसरा विकेट आरसीबी के कुल स्कोर 28 रन पर गिरा जो कि कैप्टन कोहली के रूप में था। कोहली ने आउट होने से पहले 7 गेंदों पर 7 रन बनाए बिना कोई चौके और छक्के के और इनका विकेट भी संदीप शर्मा ने ही लिया। दोस्तों, उसके बाद आरसीबी का तीसरा विकेट आरसीबी के कुल स्कोर 71 रन पर लिया जो कि डिविलियर्स के रूप में था। डिविलियर्स आउट होने से पहले 24 गेंदों पर 24 रन बनाए एक चौके और एक छक्के की मदद से और इनका विकेट नदीम ने लिया। इसके बाद आरसीबी का चौथा विकेट आरसीबी के कुल स्कोर 76 रन पर गिरा जो कि फिलिपी के रूप में था। फिलिपी ने आउट होने से पहले दोस्तों आरसीबी की तरफ से सबसे अच्छी पारी खेली। उन्होंने 31 गेंदों पर 32 रन बनाए 4 चौकों की मदद से और उनका विकेट रशीद खान ने लिया। उसके बाद आरसीबी का जो पांचवा विकेट था आरसीबी के कुल स्कोर 106 रन पर गिरा जो कि वाशिंगटन सुंदर के रूप में था। वाशिंगटन सुंदर ने 18 गेंदों पर 21 रन बनाए 2 चौकों की मदद से। उसके बाद आरसीबी का छठा विकेट आरसीबी के कुल स्कोर 113 रन पर गिरा जो कि क्रिस मॉरिस के रूप में था। क्रिस मॉरिस ने आउट होने से पहले 4 गेंदें खेली और 3 रन बनाए और इनका विकेट होल्डर ने लिया। इसके बाद आरसीबी का सातवां विकेट आरसीबी के कुल स्कोर 114 रन पर गिरा जो कि उड़ाना के रूप में था। उड़ाना ने आउट होने से पहले एक गेंद खेली, मतलब पहली ही गेंद पर आउट हो गए बिना कोई रन बनाए। दोस्तों, उसके बाद आरसीबी का कोई विकेट नहीं गिरा और आरसीबी की तरफ से गुरकीरत सिंह 24 गेंदों पर 15 रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे, जिन्होंने अपनी पारी में एक चौका लगाया और उनके साथ सिराज 3 गेंदों पर 2 रन बनाकर नॉट आउट रहे और कोई चौका कोई छक्का नहीं। इस प्रकार आरसीबी की जो बैटिंग थी वो काफ़ी बेकार रही क्योंकि वो ज़्यादा स्कोर नहीं बना पाई, एक एवरेज भी नहीं बोल सकते, लो स्कोर ही बना पाई। उन्होंने 20 ओवर में 7 विकेट खोकर 120 रन बनाए और एसआरएच की टीम के सामने जीत के लिए 121 रनों का टारगेट रखा, जो कि बहुत कम स्कोर था। दोस्तों, आज एसआरएच की बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही। उन्होंने आरसीबी की एक के बाद एक विकेटें भी गिराई और आरसीबी को एक लंबे स्कोर तक भी नहीं पहुंचने दिया। दोस्तों, एसआरएच की तरफ से संदीप शर्मा ने 4 ओवर में 20 रन देते हुए 2 विकेट लिए। होल्डर ने 4 ओवर में 27 रन देकर 2 विकेट, टी नटराजन ने 4 ओवर में 11 रन देकर 1 विकेट, नदीम ने 4 ओवर में 35 रन देकर 1 विकेट, राशिद खान ने 4 ओवर में 24 रन देते हुए 1 विकेट लिया। इस प्रकार दोस्तों, आज आरसीबी ने पहले खेलते हुए एसआरएच के सामने जीत के लिए 121 रनों का टारगेट रखा, जो कि 2020 के लिहाज से काफ़ी कम स्कोर था और हुआ भी यही। एसआरएच की टीम इस स्कोर को बड़ी ही आसानी से चेज कर लिया उन्होंने और ये मैच जीत गई। दोस्तों, एसआरएच की टीम जब 121 रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो उनका जो पहला विकेट था वो बहुत जल्दी गिर गया। एसआरएच का पहला विकेट एसआरएच के कुल स्कोर 10 रन पर गिरा डेविड वार्नर के रूप में। डेविड वार्नर ने आउट होने से पहले 5 गेंदों पर 8 रन बनाए एक छक्के की मदद से और उनका विकेट वाशिंगटन सुंदर ने लिया। उसके बाद एसआरएच का दूसरा विकेट एसआरएच के कुल स्कोर 60 रन पर गिरा, जो कि मनीष पांडे के रूप में था। मनीष पांडे ने आउट होने से पहले 19 गेंदों पर 26 रन बनाए, 3 चौके और एक छक्के की मदद से और इनका विकेट चहल ने लिया। दोस्तों, इसके बाद एसआरएच का तीसरा विकेट एसआरएच के कुल स्कोर 82 रन पर गिरा, जो कि रिद्धिमान शाह के रूप में था। रिद्धिमान शाह ने आज थोड़ा टिक कर खेलने की कोशिश जरूर की, लेकिन वो आउट हो गई जल्दी ही। उन्होंने 32 गेंदों पर उनतालीस रन बनाए, 4 चौके और एक छक्के की मदद से और इनका विकेट चहल ने लिया। उसके बाद आरसीबी एसआरएच का जो चौथा विकेट था वो एसआरएच के कुल स्कोर 87 रन पर गिरा केन विलियमसन के रूप में। केन विलियमसन ने आउट होने से पहले 14 गेंदों पर 8 रन बनाए बिना कोई चौके और बिना कोई छक्के के। उसके बाद एसआरएच का पांचवा विकेट एसआरएच के कुल स्कोर 114 रन पर गिरा, जो कि अभिषेक शर्मा के रूप में था। अभिषेक शर्मा ने आउट होने से पहले 5 गेंदें खेली, 8 रन बनाए एक छक्के की मदद से और इनका विकेट नवदीप सैनी ने लिया। इसके बाद एसआरएच का कोई विकेट नहीं गिरा और एसआरएच की तरफ से जेसन होल्डर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने 10 गेंदों पर 26 रन बनाए एक चौके और 3 छक्के की मदद से और उनके साथ अब्दुल समाद बिना कोई गेंद और बिना कोई रन बनाए लास्ट तक नॉट आउट रहे। इस प्रकार एसआरएच की टीम ने महज केवल 14.1 ओवर में सिर्फ पाँच विकेट खोकर 121 रन बना लिए और ये मैच बड़ी ही आसानी से पाँच विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, आज एस आज आरसीबी की बॉलिंग, जैसे बैटिंग अच्छी नहीं थी आरसीबी की, ऐसे ही बॉलिंग में कोई दमखम नहीं था, वो एसआरएच के ऊपर बिल्कुल प्रेशर नहीं बना पाए। दोस्तों, आरसीबी की तरफ से क्रिस मॉरिस ने दो ओवर में 19 रन देकर जीरो विकेट लिए, वाशिंगटन सुंदर ने तीन ओवर में 21 रन देकर एक विकेट, नवदीप सैनी ने दो ओवर में 30 रन देकर एक विकेट, मोहम्मद सिराज ने एक ओवर में 12 रन देते हुए जीरो विकेट, युजवेंद्र चहल ने 3.1 ओवर में 19 रन देते हुए दो विकेट और इशुरु उडाना ने तीन ओवर डाले, 20 रन दिए और एक विकेट लिया। दोस्तों, इस प्रकार आज का मैच एसआरएच की टीम ने बड़ी आराम से पाँच विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव या जो भी क्रिकेटर लवर्स हैं उनके साथ इसे शेयर करें। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं कि आरसीबी की टीम जिसके अंदर इतने बड़े-बड़े बैटिंग वाले प्लेयर्स हैं, वो उनकी आज कहाँ कमी रह गई और इतने अच्छे बॉलर्स हैं, कहाँ कमी रह गई कि एक तो लो स्कोरिंग मैच बनाया और ऊपर से जो बॉलर्स थे उन्होंने हल्का सा भी संघर्ष नहीं किया। किस वजह से, आप किसको दोष देना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर ज़रूर बताएं। और दोस्तों, एसआरएच की टीम में आपको अगर man of the player match देना हो तो किस प्लेयर को देंगे उसका भी नाम हमें ज़रूर बताएं। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।